22 फरवरी 2023 को पीजीडीएवी कॉलेज प्रातः एवं भारतीय इतिहास अनुसंधान परिषद तथा अखिल भारतीय इतिहास संकलन योजना के संयुक्त तत्वावधान में तोमर एवं चौहान राजवंश के अंतर्गत गौरवशाली दिल्ली विषय पर एक दिवसीय राष्ट्रीय संगोष्ठी का आयोजन किया गया। कार्यक्रम में राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के दिल्ली प्रांत कार्यवाह श्री भारत जी मुख्य अतिथि तथा अखिल भारतीय इतिहास संकलन योजना के डॉक्टर बाल मुकुंद जी मुख्य वक्ता रहे। संगोष्ठी के मुख्य वक्ता बाल मुकुंद पांडे ने महाभारत काल से लेकर चौहान तोमर वंश तक दिल्ली की स्थापत्य कला और इसकी पराकाष्ठा के पुनः लेखन की आवश्यकता पर जोर दिया। प्रोफेसर धर्मेंद्र चौबे ने संगोष्ठी को संबोधित करते हुए तोमर एवं चौहान वंश के इतिहास को युवा पीढ़ी के मार्गदर्शन हेतु पुनः संकलन पर जोर दिया। उनके अनुसार भारत एक योग्य भूमि है जिस पर समय समय पर वीर योद्धा पैदा होते रहे हैं। गुज्जर, प्रतिहार, तोमर एवं चौहान आदि राजवंशों का इतिहास भी पराक्रम से भरा हुआ है। इन्हीं राजवंशों ने आठवीं से बारहवीं शताब्दी तक अरबी, तुर्की आदि कई अन्य विदेशी आक्रमणकारियों से भारत माता की रक्षा की। संगोष्ठी को संबोधित करते हुए मुख्य अतिथि राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के दिल्ली प्रांत कार्यवाह भारत जी ने कहा कि वर्तमान में हमें जो दिल्ली का इतिहास दिखाया या पढ़ाया जाता है, उससे ऐसा लगता है जैसे दिल्ली को विदेशी आक्रमणकारियों ने ही बसाया है। पहले तुर्क, फिर मंगोल, पर्सियन, फिर अफगान आए और उन्होंने दिल्ली को बसाया। कुतुब मीनार पर कटाक्ष करते हुए उन्होंने कहा कि हमें बताया जाता है कि कुतुबुद्दीन ऐबक ने कुतुब मीनार बनाया, पर यह कितना सच है इसको आप खुद परख सकते हैं, क्योंकि वहाँ से गणेश जी की प्रतिमाएं निकल रही हैं। इस विषय पर और प्रकाश डालते हुए उन्होंने कहा कि जब हम और आगे बढ़ते हैं तो बताया जाता है कि शाहजहां ने लाल किला एवं जामा मस्जिद बनवाई, शेरशाह और हुमायूं ने पुराना किला, फिर अंग्रेज शासन के समय रसेल ने कनॉट प्लेस एवं लुटियंस ने नई दिल्ली, राष्ट्रपति भवन और संसद भवन को बनाया। जब यह सब हमारे सामने दिखाया और पढ़ाया जाता है तो ऐसा प्रतीत होता है कि दिल्ली का इतिहास विदेशी आक्रमणकारियों का ही इतिहास है, लेकिन क्या यह वास्तविक सत्य है? भारत जी ने कहा कि हम इन सभी विदेशी आक्रमणकारियों की बात तो करते हैं, लेकिन तोमर एवं चौहान राजवंशों के अंतर्गत दिल्ली की गौरवशाली इतिहास की चर्चा नहीं करते हैं। इसका मूल कारण हमारी गुलामी की मानसिकता एवं इतिहास लेखन के क्षेत्र में गुलामी के प्रतीकों का बना रहना है।
उन्होंने कहा कि हमें बताया जाता है कि पृथ्वीराज चौहान दिल्ली के आखिरी हिंदू राजा थे। अब जाहिर सी बात है, अगर वह आखिरी हिंदू राजा थे तो उनसे पहले भी अवश्य कोई हिंदू राजा रहे होंगे, लेकिन हमें वह नहीं बताया जाता है। वास्तव में दिल्ली में हिंदू राजाओं की एक श्रृंखला थी। आज आवश्यकता है दिल्ली के इतिहास के उन स्वर्णिम पृष्ठों के बारे में लोगों को बताने की। दिल्ली के स्वर्णिम इतिहास पर प्रकाश डालते हुए उन्होंने बताया कि यदि हम पुराना किला जाकर देखें तो पता चलता है कि वहाँ खुदाई में पाषाणकालीन समय के ऐसे अवशेष मिले हैं जो यह स्थापित करते हैं कि दिल्ली में यह सभ्यता बहुत प्राचीन काल से रही है। उन्होंने बताया कि महाभारत काल को छोड़ भी दें तो मौर्य वंश एवं गुप्त वंश उसके बाद 736 ईस्वी सन में तोमर वंश का शासन दिल्ली में आया। 736 ईस्वी सन से लेकर ग्यारह सौ अठहत्तर उनासी ईस्वी सन तक लगभग 450 वर्षों तक तोमर वंश का शासन दिल्ली में रहा। तोमर वंश के महान शासक अनंगपाल तोमर की जाति को लेकर समय समय पर पैदा होने वाले विवाद पर भारत जी का कहना था कि कुछ लोग अनंगपाल तोमर को गुज्जर तो कुछ जाट तो कुछ राजपूत मानते हैं। ऐसे सभी लोगों से मेरा इतना ही कहना है कि कम से कम इतना तो तय कर लीजिए कि अनंगपाल तोमर भारतीय थे, हिंदू थे और उन्होंने ही वर्तमान की दिल्ली को बसाया था। तोमर वंश की महानता पर प्रकाश डालते हुए भारत जी ने बताया कि एक हजार बावन ईस्वी सन में अनंगपाल तोमर द्वितीय ने दिल्ली को थोड़ा और सुरक्षित, व्यवस्थित एवं वैभवशाली करने के उद्देश्य से आज की मिहिरावली मेहरौली में lal kot किला की स्थापना की। कटाक्ष करते हुए उन्होंने कहा कि लाल किला तो सबको दिखा दिया, पर lal kot के बारे में हम किसी को बताते ही नहीं हैं। भारत जी ने जोर देकर कहा कि अंग्रेजों ने आकर हमें स्थापत्य कला नहीं सिखाई, शाहजहां ने नहीं सिखाया कि किला कैसे बनाते हैं और शहरों की रक्षा कैसे करनी चाहिए। How the kingdom is to be protected, यह शाहजहां ने नहीं बताया था, यह तोमर वंश के शासक अनंगपाल तोमर ने बताया था। lal kot शायद दिल्ली का पहला किला था। इस किले की दीवार की चौड़ाई लगभग 20 से 30 फीट होगी। इतनी मोटी दीवार जो बनाता है उसे स्थापत्य कला तो पता ही होगा, उसको सुरक्षा का भी एहसास होगा, वह निर्माण कला का जानकार भी होगा और उसके पास इतनी धन संपदा भी होगी कि वह इतना बड़ा किला बना सके। यह बात न सिर्फ जानने की बल्कि सभी को बताने की भी ज़रूरत है।